जो एक टाइल है जिसकी बेगे जो परलो ग्राम शेप में है परलो ग्राम में जुब इकवल एड परलो उसके बाद ये साइड जिसकी बेगे त efficacy होगा इतना ही जितना ये है अगर ये 24 होगगा झितना ये वाला साइड होगा उतना ही ऐी सल्मेटर हाई उसकी बीस 24 सेंटी मिटर और ही सेंटी मिटर है हमें क्या बताना है, हमारे पास, for example, एक बहुत बड़ा हॉल है, उसको हमें फ्लोरिंग करने हैं, ताइल्स लगाने हैं, हमें बताना है, उस हॉल का एरिया जो है, वो है वन थाउजन एटी मिटर स्कार, हमें बताना है, ऐसी कितनी टाइल्स उसमें यूज़ होंगे, तो हम क् निकलेगा, कितनी टाइल्स हमें यूज़ होंगे, तो लिखने हैं, बेस और टाइल, 24 cm, अगर नीटर्स में लिखने हैं, तो लिख सकते हैं से, 24 x 100, क्यों? क्योंकि, एक मेटर में 100 cm हो दिया, हाइट, height of tile, कितनी हैं, 10 cm, meters में convert करेंगे, तो बरेंगा, 10 divided by 100, okay, 0, 0, cancel, आएगा, 1 by 10, meter, उसके वाद, area of tile, कितना है, length into broad, sorry, area of tile, parallelogram है, base into height, base क्या है, 24 divided by 100 into 1 by 10, वह वाद, 24 divided by 1000 meter square, ओके, यह एक tile का area है, 24 divided by 1000 meter square, अब हमें क्या करना है, तो हम लिखेंगे, therefore, number of tiles required, required to cover a floor area of 1080 meter square, वह बराबर होगा, कितना floor area है, वह है, 1080 divided by 8 tile, कितना का और करेगी, वह है, 24 divided by 1000, ओके, 1000 ओपर चला जाएगा, यह बनेगा, 1080 divided by 24 into 1000, आप cancellation करते हैं, 21, 22, 22, 25, 24, 0 ओपर, 26, 12, 22, 24, 14 बन गया, 27, 0 उसके बाद 23, 6, 21, 23, 10 बन गया, 55 अगर, तो कितनी tiles हमें चाहिए, 45, 45 आ गया है, और हमें multiply है, 1000, 45 into 1000, वह वह 45,000 tiles, तो इस एरिया को कावर करने के लिए, 1000, 80 meters square और हमें, 45,000 तायलिस की जोराद, okay, thank you.